Welcome back again. So इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको सिखाऊंगा कि हम अपनी ऐप के अंदर, अपनी ब्लॉग ऐप जो हम बना रहे हैं उसके अंदर हम splash screen कैसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। वो कैसे क्रिएट होती है splash screen और हम उसको यूज़ किस तरह कर सकते हैं, ठीक है। सो मैं ये सारी चीज़ें आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा और मैं आपको करके भी दिखाऊँगा। ओके, सो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर एक इमेज अपने पास डाउनलोड करके रखी हुई है। आप सिंपली गूगल के ऊपर जाके लिखें ब्लॉग लोगो तो आपके पास ये इमेज आ जाएगी एंड आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं या कोई भी इमेज हो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, देन हमने यहाँ पर इमेज डायरेक्टरी क्रिएट कर रखी थी ऑलरेडी, मैंने उसके अंदर ये इमेज पेस्ट कर दी। ओके, एंड देन मैं यहाँ पर ये जो हमारी pubspec dot yaml फाइल है, ओके, इस pubspec dot yaml फाइल के अंदर आके यहाँ पर जो हमारा जो एसेट्स हैं, ओके, एसेट्स के नीचे आके यहाँ पर इमेजेस के आगे मैंने इसको डिक्लेयर कर दिया। ओके, एंड देन मैंने यहाँ पर पब गेट के ऊपर क्लिक किया कि ये जो हमारी इमेज है हमने ऐड की है, आप इसको गेट कर लो। ओके, जब ये गेट करेगा तो आपने यहाँ पर एक और स्क्रीन क्रिएट करनी है, आपने एक और डॉट फाइल क्रिएट करनी है जिसको हम ने, हम नेम देंगे splash okay screen. Okay, and then आप यहाँ पर मटेरियल लाइब्रेरी इंपोर्ट कर लें, इंपोर्ट। ओके, एंड देन आप यहाँ पर टाइप करें मटीरियल, सो ये आपके, आपके पास आ चुकी है। देन आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर एक स्टेटफुल विजेट क्रिएट करना है। ओके, एंड आप इस स्टेटफुल विजेट को नेम दे दें splash screen. Okay, and then आप यहाँ पर, यहाँ पर आके अब हम थोड़ा सा इसको डिज़ाइन कर देते हैं, scaffold. Okay, just hold on a second, यहाँ पर हम इसको कह देते हैं गेट एंड देन आप इसको इग्नोर कर दें एंड यहाँ से आप इसको जूम कर दें। ओके, देन हम यहाँ पर स्कैफोल्ड विजिट यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि स्कैफोल्ड विजिट के नीचे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। देन हमारे पास बॉडी, ओके, देन बॉडी के अंदर हमारे पास column, okay, and then column के अंदर हमारे पास दो प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिसको हम कहते हैं main axis alignment and cross axis alignment. Okay, so main axis alignment and cross axis alignment को आपने क्या करना है, आपने इनको सेंटर अलाइन कर देना है, ठीक है, ताकि जो भी चीज़ हम यहाँ पर डिज़ाइन करेंगे वो एग्जैक्टली सेंटर में आ जाए। ओके, एंड देन यहाँ पर मैंने इसको प्रॉपर्टी दे दी सेंटर। ओके, अब आपने करना क्या है, ये जो आपके splash screen है आप अपनी मेन फाइल के अंदर आ जाएं एंड यहाँ पर ये जो होम है आप इसको ये प्रोवाइड करते हैं। ओके, एंड देन आप इसको इंपोर्ट कर लें एंड आप यहाँ से इसको रीरन कर दें तो आपको यहाँ पर देखेंगे एक ब्लैक स्क्रीन आपके सामने अपीयर हो जाएगी। ओके, वाइट स्क्रीन आपके सामने अपीयर होगी। अब हमने यहाँ पर अपनी splash screen को डिज़ाइन करना है। ओके, सो मैं यहाँ पर इमेज लेता हूँ। ओके, एंड देन इमेज के अंदर हमारे पास इमेज की प्रॉपर्टी होती है इमेज, जो कि एक्सेप्ट करेगी एसेट इमेज को। ओके, Asset image and then asset image के अंदर हम इसको पाथ प्रोवाइड करेंगे। ओके, विच इज़ इमेजेस स्लैश, अगर आपको इस पाथ नहीं पता तो आप एग्जैक्टली यहाँ से कॉपी कर लें नेम एंड यहाँ पर आप पेस्ट कर दें। ओके, एंड देन आप यहाँ पर आ जाएं और एक टेक्स्ट ले लें। ओके, और यहाँ पर टेक्स्ट के अंदर आप लिखें blog, okay blog, and then हम इसको थोड़ा सा स्टाइल कर देते हैं ताकि आ, ये थोड़ा सा बिगर हो जाए और, और हम इसको अटैलिक कर देते हैं ताकि ये थोड़ा सा खूबसूरत नज़र आए। Okay, text style, okay just wait, I don't know why my laptop got slow. Okay, font size हम इसको 35 कर देते हैं। ओके, सो फॉन्ट फैमिली तो हमारे पास हमने फॉन्ट्स नहीं यूज़ किए, सो फॉन्ट फॉन्ट फैमिली यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल नहीं होगी। ओके, बट हम ये है कि हम यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल को यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। सो फॉन्ट स्टाइल यहाँ पर हम font style, okay font style, font style italic, okay font style italic, okay italic, okay then font size हम इसको यहाँ पर कर देते हैं 30। ओके, एंड देन यहाँ पर हमारे पास फॉन्ट जो वेट है वो हम कर देते हैं थोड़ा सा, फॉन्ट वेट हम कर देते हैं 300। Okay, font weight is going to be around F O N T I G H T dot W 300. I don't know where we are making mistake. Font, okay, it's not giving me auto suggestion. So font weight bold, okay, and then आप यहाँ पर इसको कर दें italic, okay, italic, and अब जब आप इसको यहाँ पर, I think we are doing some mistake, font weight dot, okay, weight 300. Okay, जब हमने यहाँ पर किया एंड यहाँ पर हमने इसको सेव किया है तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर हमारा जो लोगो है वो यहाँ पर अपीयर हो चुका है, ठीक है। अभी जो टेक्स्ट विजेट है इसको मैं रैप करता हूँ पैडिंग के साथ और सिमेट्रिक मैं इसको पैडिंग देता हूँ वर्टिकली 30 पिक्सल, ठीक है, ताकि ये हमारे पास 30 पिक्सल जो है वो अलाइन हो जाए। ओके, सिमेट्रिक एंड मैं यहाँ पर कहता हूँ वर्टिकल, ओके, यहाँ पर मैं करता हूँ इसको 30 पिक्सल ताकि ये नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाए। ओके, अब यहाँ पर ये जो हमारे पास इमेज है, इमेज के अंदर इसकी प्रॉपर्टी होती है हाइट। ओके, हाइट इसका मैं मीडिया क्यूरी यूज़ करता हूँ बिकॉज जितनी स्क्रीन का साइज़ बड़ा होगा छोटा होगा, सो हम मीडिया क्यूरी यूज़ करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली खुद को एडजस्ट कर लेगा। Okay, so media query dot of context, okay, dot size dot height, okay, and then हम इसको कहते हैं कि आप स्क्रीन का, स्क्रीन के अंदर आप थर्ड स्क्रीन लेट्स सपोज अगर एक स्क्रीन के टेन पार्ट्स हम करें तो उसमें से आप सेवन थ्री पार्ट्स ऑक्यूपाई कर लें, ठीक है। एंड यहाँ पर हम सिमिलरली विड्थ चेंज कर देते हैं which is going to be point six, okay. And यहाँ पर आप इसको विड्थ असाइन कर दें तो अब आप देखें कि आपकी जो इमेज है यहाँ पर वो आ गई है एंड आपका जो ब्लॉग है वो भी यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। Now this text is not in the center, so यहाँ पर हम इसको रैप करते हैं अलाइन विजेट के साथ ताकि ये सेंटर में आ जाए, ओके। एंड देन आपकी जो इमेज है ये नहीं आ रही, सो आपने यहाँ पर आ, ये code is fine, I don't know it's not working, but हम इसको मे बी दोबारा से रन करेंगे तो हमारा जो ये जो कोड है hopefully it will start working off, okay. लेकिन ये जो आपके पास टेक्स्ट है इसको अलाइनमेंट करने के लिए आपको ज़रूरी है कि आप इसको यहाँ पर बताएं कि आप सेंटर के अंदर चले जाएं, ठीक है। Alignment dot center, okay. So यहाँ पर सेंटर एंड देन आप इसको रन कर दें, ओके। सो हमने इसको रन कर दिया सेंटर, तो आप देखेंगे आपके ये जो सेंटर के अंदर आ गया, ठीक है। नाउ अब यहाँ पर हमारे पास एक इनिट फंक्शन होता है, ठीक है। अब इनिट फंक्शन हमारे लिए क्या करता है, वो हमें ये बताता है कि आप यहाँ पर हम इसके अंदर कोड लिखेंगे, अगर हमारा यूज़र ऑलरेडी लॉगिन है, ओके, तो आप उसको डायरेक्टली मेन पेज के ऊपर ले जाएं। अगर लॉगिन नहीं है तो आप उसको यहाँ पर लॉगिन के ऊपर ले जाएं, ठीक है। सो यहाँ हम ले लेते हैं firebase auth, okay, firebase auth, okay, is equal to auth is equal to firebase firebase auth dot instance, okay, firebase auth dot instance, okay, semicolon, and then आप यहाँ से Firebase की लाइब्रेरी को इंपोर्ट कर लें, ओके। अब ये auth जो है उससे हम अब क्या करेंगे, चेक करेंगे final, okay, user is equal to auth dot current user, ठीक है। ये हमें करंट यूज़र के बारे में बताएगा, ठीक है, अगर कोई लॉगिन हो तो। यहाँ पर अब हम इफ स्टेटमेंट लगाते हैं, if user, okay, is not equal to null, okay, it means कि यूज़र ऑलरेडी लॉगिन है। सो देन आपने क्या करना है, ओके, अगर यहाँ पर यूज़र ऑलरेडी लॉगिन है तो फिर आपने इसको नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर ले जाना है, एंड अगर लॉगिन नहीं है तो फिर आपने इसको लॉगिन करवाना है, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी यहाँ पर एक कोड लिखा हुआ है just to save the time, so मैं यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ एंड देन आप उसको यूज़ कर लीजिएगा अपने देखकर, okay, just to save the time and nothing else, okay. So इसका मैं यहाँ पर ले जाता हूँ, ओके, एंड यहाँ पर अब मैंने इसको कहाँ पर लेके जाना है, हमारी जो होम स्क्रीन है, okay, home screen, okay. So यहाँ पर आप वेट करें, आपके पास ऑप्शन आ गया, ओके। एंड देन आप इस टाइमर को ए सिंक लाइब्रेरी जो आपकी है आप उसको इंपोर्ट कर लें। सो ये आपके पास यहाँ पर टाइमर की लाइब्रेरी जो है इंपोर्ट हो गई है, ओके। अगर यूज़र नल नहीं है तो आप इसको होम स्क्रीन के ऊपर ले जाएं, ओके, एंड अगर यूज़र नल है मीन्स कि login नहीं है तो हम इसको कहते हैं कि आप ऑप्शन स्क्रीन के ऊपर चले जाएं। ओके, ऑप्शन यहाँ पर screen. Okay, now this thing is done. Okay, so अब हम यहाँ पर इसको रन करते हैं and let's see what happens. Okay, so यहाँ पर इसके ऊपर मैंने क्लिक किया एंड अब आप देखते हैं कि क्या होता है। ओके, सो ये देखें, अब थ्री सेकंड के बाद ये स्क्रीन जो है वो डिसअपियर हो जाएगी। अभी आपको क्या कह रही है, आप login करें, ठीक है, लेकिन मैं रजिस्टर करता हूँ। ओके, रजिस्टर यहाँ पर लेट्स सपोज मैंने admin, okay, admin at the rate of Gmail dot com and then I write a password one two three four five six and registered हो गया। Okay, okay, so email is already is you in use, so admin one कर लेते हैं। ओके, सो हमारा यूज़र जो है वो login हो गया। अब आप देखिएगा मैं दोबारा से प्रोजेक्ट को रन करता हूँ तो अब हम यहाँ पर ऑप्शन स्क्रीन के ऊपर नहीं आएंगे, अब हम सीधा होम स्क्रीन के ऊपर चले जाएंगे। ये देख सकते हैं आप, ठीक है। So this is how you can create splash screen. Okay, so अब मैं यहाँ पर अपने होम स्क्रीन के अंदर जाता हूँ। ओके, और होम स्क्रीन के ऊपर ये जो हमारे पास ये बैक बटन आ रहा है, ओके, सो हम इसको सेट करते हैं कि हम देखते हैं इसके अं-, इसके प्रॉब्लम क्या है। ओके, सो आपके पास ये देखें ऐप बार आ चुका है। ओके, अब ऐप बार के यहाँ पर आप देखें आई एम, आप सिंपली टाइप करें, आप यहाँ पर इसको फॉल्स कर दें तो ये जो आपका एरो है ये यहाँ से रिमूव हो गया है। ओके, एंड देखें अब आपके पास यहाँ तक जो ऐप है वो काम कर रही है। अब नेक्स्ट, इस वीडियो के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम किस तरह यूज़र से इमेज कैसे हम कैप्चर कर सकते हैं कैमरा से, और यूज़र से गैलरी से इमेज कैसे पिक कर सकते हैं, ठीक है। और फिर उसको हम फायरबेस के ऊपर स्टोर करेंगे। ओके, और उससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर हम उसको पूरी लिस्ट को अपने ब्लॉग्स को शो करेंगे। ओके, एंड इसके बाद मैं आपको लॉग आउट करना भी सिखाऊंगा, उसके बाद हम फॉरगॉट पासवर्ड के ऊपर आएंगे। But this was very important for app development कि आपको splash screen का आइडिया हो और वो कैसे बनती है। ओके, सो होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें and I will see you in the next video. Thank you so much.